ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। साल 2022 के पहले दिन आप थोड़े से चावल एक जगह रखें, जिससे आपकी मनोकामना पूरी होगी और पूरा साल आपका खुशियों से भरा रहेगा। कहते हैं कोई भी कार्य शुरू करें, उससे पहले भगवान का नाम ज़रूर लेना चाहिए। साथ ही आप नव वर्ष की जब शुरुआत करें तो वह भी भगवान के नाम से ही होनी चाहिए, जिससे आपका पूरा साल बेहद ही अच्छा रहे। साल 2022 सभी के लिए अच्छा रहे, इससे हम भगवान शिव से प्रार्थना करते हैं कि महाकाल, भोलेनाथ सभी की मनोकामना पूरी करें, सभी के घर में खुशियाँ रहें। एक जनवरी 2022 बार शनिवार रहेगा। इस दिन मासिक महाशिवरात्रि है। तो भगवान विष्णु और भगवान शिव का आशीर्वाद आपको लेना है। इससे आपका पूरा साल खुशियों से भरा रहे। अगर इस दिन आप महाकाल की पूजा करते हैं तो आपका पूरा साल बेहद ही शुभ रहने वाला है। भगवान शिव और शनिदेव के आशीर्वाद से आप सभी की मनोकामना पूरी होगी। इस दिन आप पीली मिठाई लाएँ और उस पर इलायची रख करके भगवान विष्णु का भोग लगाएँ। साथ ही वहाँ पर आप एक दीपक जला दें, दीपक के अंदर थोड़े से चावल डाल दें। दूसरा उपाय है महाकाल यानी भोलेनाथ की पूजा का। इस दिन भगवान शनिदेव की भी शाम के समय आपको पूजा करनी है और शनिदेव को तेल अर्पण करना है। साथ ही शनिदेव के सामने आपको सरसों के तेल का दीपक भी जला देना है और उनको काली मिठाई यानी जैसे गुलाब जामुन है या आप काले तिल के लड्डू बना करके भगवान शनिदेव को भोग अर्पण करना है और उनसे प्रार्थना करनी है, क्योंकि नव वर्ष नए सम्मत के राजा भी शनिदेव हैं, इसलिए शनिदेव को आपको प्रसन्न ज़रूर करना है। इस दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा करनी है, पंचामृत से भगवान शिव जी का अभिषेक करना है। पंचामृत से अभिषेक करने के बाद में फिर गंगा जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे। भगवान शिव जी को आप भस्मी अर्पण करेंगे। साथ ही इस दिन थोड़े से चावल लेकर के महाकाल को अर्पण करेंगे। जब आप भगवान शिव जी को चावल अर्पण कर दें, साथ ही एक पीली कौड़ी और गोमती चक्र भी वहाँ पर चढ़ा दें, रुद्राक्ष भी एक चढ़ा दें और थोड़े से चावल व रुद्राक्ष, गोमती चक्र इन सबको लेकर के आप अपनी तिजोरी में रखें, जिससे पूरे साल आपके ऊपर भगवान शिव की, भोलेनाथ की कृपा बनी रहेगी। इस दिन कई राशियाँ बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। साल 2022 लगभग नौ राशि वालों के लिए बेहद ही अच्छा रहेगा। साल 2022 में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को भी मिलेंगे, लेकिन ज़्यादातर समय बेहद ही सुखपूर्वक ही रहेगा। इस साल भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, काफ़ी लोगों को काफ़ी परेशानियाँ भी आने वाली हैं। लेकिन भगवान शिव जी से यही प्रार्थना करें कि सभी खुश रहें, प्रसन्न रहें और जो साल पिछले गए हैं, ऐसा साल ये ना जाए, ये साल बेहतर जाए। तो आप भगवान शिव की पूजा करें, इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।